नमस्कार दोस्तों, गेट सक्सेस 247 के एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो देखिए, पिछले तीन चार दिनों से आपको करंट अफेयर्स की क्लास नहीं दे पाया था, लेकिन आज आपको यहाँ पे कंबाइंड दे रहा हूँ। तेरह से लेकर अठारह तक आपकी यहाँ पे जो भी राजस्थान की और इंडिया वर्ल्ड की जो भी करंट अफेयर्स बनती है वो आपको यहाँ पे देने वाला हूँ। देखिए, कुछ पर्सनल रीजन्स की वजह से वीडियो नहीं आ पाया था, लेकिन अब से वीडियो आपके रेगुलर आएगा, तो उसकी टेंशन आप मत लेना। जो भी क्वेश्चन हुए इन दिनों में वो आपके पूरे यहाँ पे कवर अप कर दूंगा। ठीक है, वीडियो शुरू करें। पहला क्वेश्चन आराम से सबको देखना, डिटेल में पूरी बताने वाला हूँ हर एक क्वेश्चन को। हाल ही में आरपीएससी के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं, आप सभी को पता चल ही गया होगा, भूपेंद्र यादव। इनको हाल ही में आरपीएससी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अभी तक भूपेंद्र यादव किस पद पर थे ये आपको पहले पता होना चाहिए। ये अभी तक पुलिस महानिदेशक थे, पता है ना। अच्छा, आरपीएससी की यहाँ पे बात करें तो इनसे पहले, मतलब भूपेंद्र यादव से पहले आरपीएससी के अध्यक्ष कौन थे? दीपक उप्रेती। ये आपको याद होना चाहिए। देखिए, आरपीएस यानी कि राजस्थान लोक सेवा आयोग, यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूँ। पहला अध्यक्ष कौन था? आरपीएससी का पहला अध्यक्ष था एस के घोष, याद है ना, या काफ़ी बार एग्जाम में आपके आता भी है। ठीक है, लिखूँ, लिख देता हूँ। ठीक है, एस के घोष। ये एक्स्ट्रा जो पॉइंट बता रहा हूँ ना, ये भी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, आरपीएससी की स्थापना कब हुई थी? बीस अगस्त, लिख लेना, बीस अगस्त 1949 को। और इसका जो अध्यक्ष है उसका जो कार्यकाल है वो कितना रहता है? 62 ईयर्स या फिर छः वर्ष, जो भी पहले होता है। एक याद रखना, यहाँ से अनुच्छेद इंपॉर्टेंट बनता है। अनुच्छेद 316 के तहत आरपीएससी के अध्यक्ष वो उनके सदस्यों की जो नियुक्ति है वो राज्यपाल द्वारा की जाती है। तो अनुच्छेद इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आरपीएससी के बारे में पूरी डिटेल यहाँ पे देख ली है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राजस्थान पुलिस के महानिदेशक का अतिरिक्त कार्यभार किसे सौंपा गया है? नाम क्या उनका? एम एल लाठर। अभी जस्ट पिछले क्वेश्चन मैंने आपको बताया था कि जो भूपेंद्र यादव है वो पहले अभी हाल अभी तक पुलिस महानिदेशक थे, सेवानिवृत्त हो चुके हैं भूपेंद्र यादव। तो अब उनकी जगह उनका अतिरिक्त कार्यभार, यानी कि परमानेंट अभी नहीं बनाया महानिदेशक पुलिस का, लेकिन उनका जो अतिरिक्त कार्यभार है वो किसे दिया गया है? एम एल लाठर को। ये यहाँ पे आपको याद रखना है। नई नियुक्तियों के अंदर ये आपके सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में सरदार पटेल पुलिस विश्वविद्यालय का कुलपति किसे नियुक्त किया गया है? उनका नाम है आलोक त्रिपाठी। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, सरदार पटेल पुलिस विश्वविद्यालय है कहाँ पे? यह है दोस्तों जोधपुर में। ठीक है, और आलोक त्रिपाठी की अगर यहाँ पे बात करें तो अभी तक ये मतलब इनसे पूर्व, ये एसीबी के पूर्व पुलिस महानिदेशक थे। किसके? एसीबी के पूर्व महानिदेशक। ठीक है, अच्छा, इनकी जो नियुक्ति की है वो किसने की है? और नियुक्ति हमेशा कौन करता है? जो भी विश्वविद्यालय उसके कुलपति की नियुक्ति कौन करता है? कुलाधिपति। और कुलाधिपति कौन होता है? जो कि उस राज्य का राज्यपाल होता है। तो राजस्थान के राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्र। उन्होंने इनकी यहाँ पे नियुक्ति की है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं कि राजस्थान में पहली बार राजस्व दिवस कब मनाया गया हाल ही में? तो दोस्तों ये यहाँ पे मनाया गया अभी हाल ही में पंद्रह अक्टूबर को। अच्छा, पंद्रह अक्टूबर को ही क्यों मनाया राजस्व दिवस यहाँ पे? क्योंकि पंद्रह अक्टूबर 1955 को राजस्थान काश्तकारी अधिनियम लागू हुआ था। अच्छा, उस समय के प्रधानमंत्री कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। तो उसी के उपलक्ष्य में ये पंद्रह अक्टूबर को यहाँ पे राजस्व दिवस मनाने की यहाँ पे घोषणा की है और पहला मनाया गया है हाल ही में पंद्रह अक्टूबर 2020 को। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पांचवा क्वेश्चन क्या कहते हैं, राजस्थान वित्त निगम के नए सीएमडी कौन बने हैं? नाम है उनका दोस्तों पी रमेश। आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजस्थान वित्त निगम यानी कि राजस्थान फाइनेंशियल कॉरपोरेशन, इसके नए सीएमडी बन गए हैं पी रमेश। अच्छा, इनसे पहले कौन थे या इन्होंने किनका स्थान लिया है? कैलाश चंद वर्मा, या शॉर्ट में कहो के सी वर्मा का इन्होंने यहाँ पे स्थान लिया। यानी कि अभी तक इसके राजस्थान वित्त निगम के सीएमडी कौन थे? के सी वर्मा। अच्छा, के सी वर्मा को हटाया गया है तो के सी वर्मा को क्या स्थान दिया गया है, उनको क्या पद दिया गया है, वो भी इंपॉर्टेंट है। के सी वर्मा ये अब विज्ञान व प्रौद्योगिकी विभाग के सचिव बनाए गए हैं। तो दोनों चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में राजस्थान के किस जिले की बॉर्डर पर वॉर म्यूजियम का लोकार्पण यहाँ पे किया गया है? तो दोस्तों करेक्ट ऑप्शन आपका होगा यहाँ पे बीकानेर। तो जो बीएसएफ के महानिदेशक है राकेश अस्थाना, इनका नाम याद रखिएगा, एग्जाम में हो सकता है पूछ ले आपसे, नाम लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, राकेश अस्थाना। ये बीएसएफ के महानिदेशक हैं और इन्होंने बीकानेर बॉर्डर पर सांचू सीमा जो चौकी है उस पर नवनिर्मित वॉर म्यूजियम का यहाँ पे लोकार्पण किया है। तो जिला याद रखिएगा बीकानेर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय महिला क्रिकेटर जो यूएई में महिला टी ट्वेंटी चैलेंज में हिस्सा लेगी, तो नाम दो है यहाँ पे, मिताली राज और प्रिया पूनिया, दोनों ही राजस्थान की है। काफ़ी लोग जानते होंगे प्रिया पूनिया तो वो तो वैसे बेसिकली मिताली राज भी राजस्थान की है। मिताली राज का जो संबंध है वो राजस्थान के जोधपुर ज़िले से है और प्रिया पूनिया का जो संबंध है वो राजस्थान के चूरू ज़िले से है। तो देखिए एक यूएई के अंदर महिला टी ट्वेंटी चैलेंज एक कप होने वाला है, ठीक है, पूरी चैलेंज और सीरीज होने वाली है। उसके अंदर तीन यहाँ पे टीम बनाई गई है। तीन टीम के नाम बता देता हूँ। एक है सुपरनोवा, सुपरनोवा है, एक है ट्रेल ब्लेजर्स और एक है आपकी वेलेसिटी टीम, ठीक है, वेलेसिटी। तीन टीमें बनाई गई है, तीनों के अलग अलग कैप्टन बनाए गए हैं महिलाओं के, ये महिलाओं की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करें सुपरनोवा टीम की, इसकी जो कैप्टन बनाई गई है वो हरमनप्रीत कौर को यहाँ पे बनाया गया है, नाम सुना होगा आपने। उसके अलावा ट्रेल ब्लेजर्स टीम, इसकी जो कैप्टन बनाई गई है वो स्मृति मंधाना, उनको बनाया गया है। और उसके अलावा जो लास्ट है वेलेसिटी टीम, उसकी कैप, कैप्टन बनाई गई है मिताली राज, जो कि राजस्थान से संबंधित है। साथ में प्रिया पुनिया का नाम भी यहाँ पे याद रखिएगा।
अच्छा, ये जो पूरी इनका जो होगा ये चैलेंज होगा, महिला टी ट्वेंटी चैलेंज है, ये कहाँ पे हो रहा है? यूएई के अंदर होगा। अच्छा, कब से कब तक होगा? ये होगा दोस्तों चार से लेकर नौ नवंबर, ठीक है, नवंबर। अच्छा, यूएई याद आया कुछ? अभी आपके जो आईपीएल है वो यहीं पे चल रहे हैं। अच्छा, आईपीएल का भी कौन सा संस्करण है, रिवाइज करिए मेरे साथ। आईपीएल का भी थर्टीन्थ एडिशन है, 2020 का जो आईपीएल है वो तेरहवां एडिशन है, ठीक है, जो यूएई में हो रहा है। और इसके बहुत सारे पॉइंट्स मैं आपको पहले ही यहाँ पे रिवाइज करवा चुका हूँ। अच्छा, इस बार इसकी जो टाइटल स्पॉन्सरशिप है वो किसे मिली है? ड्रीम इलेवन को। पहले किसके पास थी? वीवो के पास थी, वीवो आईपीएल कहा जाता था, उससे हटाकर ड्रीम इलेवन को दे दी गई है। ड्रीम इलेवन के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? महेंद्र सिंह धोनी। तो देखिए लिंक करते करते पढ़ोगे ना बहुत सारे क्वेश्चन निकल जाएंगे। अब क्वेश्चन एक पढ़ा है लेकिन यहाँ से दस क्वेश्चन निकल गए हैं, ऐसे ही पढ़ना चाहिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हाल ही में राजस्थान के ग्रामीण विकास और पंचायती राज विभाग के मुख्य सचिव जिन्हें एक्सीलेंस अवार्ड 2020 प्रदान किया गया, नाम क्या है? रोहित कुमार सिंह। अच्छा, ये वैसे अतिरिक्त मुख्य सचिव है, ठीक है, और इनको जो ये अवार्ड दिया गया है किन के द्वारा दिया गया है? केंद्रीय राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल द्वारा। अच्छा, इसकी जो पीडीएफ है ना वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, पूरी डिटेल में, ये जो जैसे दे रखे हैं क्वेश्चन आराम से मिल जाएगी, आराम से क्वेश्चन सारे पढ़ लेना। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, साथ ही इंस्टाग्राम, फेसबुक और जो हमारे व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट डिटेल है वो भी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ जाकर उन्हें भी फॉलो कर लेना। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हाल ही में डॉक्टर तुषार जगावत द्वारा लिखित पुस्तक मनांजलि का विमोचन किसके द्वारा किया गया? तो इनका जो विमोचन है वो डॉक्टर रघु शर्मा द्वारा किया गया। रघु शर्मा कौन है? यहाँ के राजस्थान के चिकित्सा मंत्री है, ये याद रखिएगा। अच्छा, ये जो पुस्तक है ना मनांजलि, ये एक मनोचिकित्सा पर आधारित एक पुस्तक है, जिसके राइटर है डॉक्टर तुषार जगावत। विमोचन किसने किया है? डॉक्टर रघु शर्मा ने। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस राज्य में कलाकारों के लिए संपर्क सम्मान सहायता कार्यक्रम का आयोजन किया गया? तो ये दोस्तों किया गया राजस्थान में। तो जो कला व संस्कृति विभाग के कलाकार हैं उनके लिए संपर्क सम्मान सहायता कार्यक्रम का यहाँ पे आयोजन राजस्थान में किया गया। संपर्क सम्मान सहायता कार्यक्रम, नाम याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन के राजस्थान के किस जिले में पानी में, किस जिले के पानी में फ्लोराइड की मात्रा सबसे ज़्यादा पहुंच चुकी है? तो नागौर आपको यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा। अच्छा, यहाँ पे अगर फ्लोराइड की मात्रा की बात करें तो वो पहुँच गई है 90 ppm parts पर मिलियन। दूसरे स्थान पर कौन है? दूसरे स्थान पर जिला आता है चूरू, जिसकी अगर मैं इस बात करूँ फ्लोराइड की मात्रा की तो वो है 32 ppm। देखिए कितना डिफरेंस है। पहले स्थान पे जो है नागौर, वहाँ पे जो फ्लोराइड है वो 90 ppm है। उसके बाद जो सेकंड दूसरे स्थान पर चूरू है, वहाँ का फ्लोराइड देखिए 32, बहुत डिफरेंस है। और लास्ट लास्ट स्थान पे कौन है? झालावाड़, जहाँ का फ्लोराइड की मात्रा है 1.5 ppm, जो कि बहुत कम है। अच्छा है, मतलब इतना ही होना चाहिए, कम होना चाहिए। और आज आज से मैं आपको और स्पेशल राजस्थान पुलिस कांस्टेबल के लिए current affairs की बीस दिन की क्रैश कोर्स यहाँ पे चला रहा हूँ, ठीक है। तो आराम से आप वो वीडियोस भी देखना, शाम को अपलोड हो जाएगा वो आपके लिए। उसमें इंपॉर्टेंट आपके Rajasthan plus India plus world के current affairs होंगे 2019 और 2020 के। तो जो भी हमारे दोस्त राजस्थान पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत यूजफुल होगा। और अदर एग्जाम्स की भी अगर आप तैयारी कर रहे हो तो वो वीडियो देख सकते हो आराम से, आज अपलोड हो जाएगा वो। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हाल ही में किसे अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार के लिए चुना गया है। दो नाम देख लीजिए, क्योंकि नोबेल पुरस्कार बाकी तो हमने डिस्कस कर लिए थे, ये एक लास्ट बच गया था अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स का। पॉल मिलग्रोम और रॉबर्ट विल्सन, ये दो नाम आप यहाँ पे याद रखिएगा, अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स का। बाकी आपको पता ही है, केमिस्ट्री हो गया, फिजिक्स हो गया, पीस हो गया, ये सभी जो चार पांच है वो आपके हो चुके हैं और हमने डिस्कस भी कर लिए थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय का निधन हो गया है, उनका नाम क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, भानु अथैया, उनका नाम है भानु अथैया। ये एक कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर है, बेसिकली कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर थी और इक्यानवे वर्ष की आयु में इनका हाल ही में अभी निधन हो गया है। एक मूवी आई थी 1982 के अंदर जिसका नाम था गांधी, मूवी का नाम था गांधी। उसमें इनको बेस्ट कॉस्ट्यूम कॉस्ट्यूम डिज़ाइन के लिए ऑस्कर इन्होंने जीता था। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखिएगा भानु अथैया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में जारी जलवायु आपदाओं से सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाले देशों में भारत किस स्थान पर है, ये आपको बताना है। भारत है दोस्तों तीसरे स्थान पर इसके अंदर, यानी कि खराब स्थिति है। पहले स्थान पर कौन है? चाइना। दूसरे स्थान पर है ऑस्ट्रेलिया और तीसरे स्थान पर है भारत। अच्छा, ये जो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, ये पूरी जो रैंकिंग वगैरह बताई गई है किसके द्वारा बताई गई है? यूएन द्वारा, यूनाइटेड नेशन द्वारा। और पिछले दो दशक के अंदर जितने भी यहाँ पे जलवायु से संबंधित जितने भी आपदाएं हुई है, जलवायु से जो भी संबंधित आपदाएं हुई है, उनको यहाँ पे कंसिडर किया गया है और ये रैंकिंग यहाँ पे जारी की गई है। उसमें लगभग ये बताया गया है कि पिछले दो दशक के अंदर चाइना में लगभग 600 से ज़्यादा, 600 या उसके आसपास जलवायु आपदाएं हुई है, यानी कि बहुत ज़्यादा हुई है दोस्तों। और इस सूची के अंदर भारत तीसरे स्थान पर है, ये आपको यहाँ पे याद रखना है। अगर इंग्लिश में याद करें, बात करें तो most affected by the ongoing climate disaster, ये आप यहाँ पे साथ में याद रख सकते हो। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हाल ही में किस देश को अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का अध्यक्ष चुना गया है? किस देश को चुना गया है दोस्तों? भारत को। इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, ठीक है। दो साल के लिए यहाँ पे इसको यहाँ पे अध्यक्ष चुना गया है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन। अगर इंग्लिश में बात करें तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस, लिख देता हूँ आपके लिए, टेंशन मत लीजिए, इंटरनेशनल सोलर अलायंस इसका इंग्लिश में अगर कहें। अच्छा, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? गुरुग्राम, गुरुग्राम हरियाणा में, ठीक है, हरियाणा में इसका यहाँ पे हेडक्वार्टर है। और दो साल के लिए इसको यहाँ पे भारत को अध्यक्ष चुना गया। अच्छा, उपाध्यक्ष किसको चुना गया है इसका? अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का फ्रांस को, ठीक है। अगर उपाध्यक्ष पूछे तो फ्रांस, अध्यक्ष पूछे तो भारत। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में जारी आर्टॉन कैपिटल्स पासपोर्ट इंडेक्स 2020 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा, यानी कि पहले स्थान पर रहा? वो रहा दोस्तों न्यूजीलैंड। तो यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है ये। अच्छा, न्यूजीलैंड तो पहले स्थान पर रहा, हम बात करेंगे यहाँ पे इंडिया की, भारत की। तो भारत की यहाँ पे रैंकिंग है फिफ्टी एट्थ। अच्छा, इसमें क्या बताया जाता है, इस इंडेक्स में क्या कंसिडर किया गया है कि किसका पासपोर्ट कितना पावरफुल है। अब पावरफुल से मतलब ये नहीं है कि उसको मारोगे वो टूट जाएगा, वो नहीं। पावरफुल से मतलब ये होता है कि जैसे मान लो आप भारत के पासपोर्ट की अगर बात करते हैं तो भारत के पासपोर्ट से आप कितने देशों में बिना वीज़ा के एंट्री ले सकते हो। अगर जिसके कंट्रीज़ ज़्यादा होंगे, मतलब जितने ज़्यादा कंट्रीज़ में अगर आप ज़्यादा बिना वीज़ा के जा पाओगे तो वहाँ का पासपोर्ट उतना ज़्यादा पावरफुल माना जाता है। तो इस लिस्ट में न्यूजीलैंड पहले स्थान पर है। न्यूजीलैंड के अगर पासपोर्ट की बात करें तो उस पासपोर्ट से अगर आपके पास न्यूजीलैंड का पासपोर्ट है बाई चांस सपोज कर लीजिए, तो आप एक सौ उनतीस देशों में बिना वीज़ा के एंट्री ले सकते हो, इसलिए सबसे पावरफुल इसे माना गया है। भारत का यहाँ पे स्थान है अट्ठावनवां, और इसमें यह बताया गया है कि भारत जो है इसके पासपोर्ट से, अगर आपके पास इंडिया का पासपोर्ट है तो आप 52 देशों में बिना वीज़ा के एंट्री ले सकते हो। इसी के अंदर अगर लास्ट में बात करें, सबसे लास्ट कौन है, वो है अफगानिस्तान और ईरान, ठीक है, अफगानिस्तान और ईरान। इनकी रैंकिंग क्या है दोनों की? सेवेंटी फिफ्थ रैंकिंग है, ये सेवेंटी फिफ्थ पोजीशन पे है। इसमें ये बताया गया है कि इनका अगर पासपोर्ट है तो इनके पासपोर्ट से सिर्फ 31 देशों के अंदर बिना वीज़ा के आप एंट्री ले सकते हो। अच्छा, 2020 के अंदर जनवरी 2020 में एक और रैंकिंग आई थी, दोनों में कंफ्यूज मत होना, इसलिए आपको साथ में वो भी बता रहा हूँ। एक आई थी Henley, H E N L E Y, Henley passport index 2020, उसमें जापान को पहले स्थान पर बताया गया था। और उसके अंदर इंडिया की रैंकिंग क्या थी, उसके अंदर इंडिया की रैंकिंग थी एट्टी फोर्थ। तो वो तो हो गई हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2020 और ये है आर्टॉन कैपिटल्स पासपोर्ट इंडेक्स 2020, दोनों अलग अलग हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हाल ही में किस राज्य में रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ अभियान शुरू किया है, तो दिल्ली ने किया है। तो मतलब क्या है इस अभियान का, रेड लाइट ऑन और गाड़ी ऑफ। तो रेड लाइट एरिया मतलब जो आप रेड लाइट सिग्नल पे जाते हो, जब भी आप ड्राइविंग करते हो बाहर, जहाँ पे भी आपके रेड लाइट सिग्नल हो जाता है तो गाड़ी आपकी रुक जाती है, लेकिन उस समय क्या होता है कि हम अपनी गाड़ी को ऑफ नहीं करते हैं, सिर्फ चालू रहती है। तो यहाँ पे यही बताया गया है कि रेड लाइट ऑन है अगर आपकी तो आप गाड़ी ऑफ कर दीजिए। ये अभियान यहाँ पे चलाया गया है दिल्ली के अंदर, जिससे क्या होगा, वहाँ का प्रदूषण यानी कि पॉल्यूशन जो है वो कम करने के लिए ये यहाँ पे अभियान चलाया गया है। आप खुद ही सोच सकते हो कि कितनी सारी गाड़ियाँ ट्रैफिक पे अटकती है और रेड लाइट पे रुकती है, बहुत सारी रुकती है, आपने देखा ही होगा। तो अगर आप वहाँ पे अपनी गाड़ी को ऑफ कर देते हो तो कितना पॉल्यूशन आपका कम होता है, साथ में आपका पेट्रोल डीजल ये भी बचता है, तो दोनों फ़ायदे हैं। तो बस इस अभियान का यहाँ पे यही मतलब है। चलिए कुछ यहाँ पे दिवस की बात कर लेते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि चार पाँच दिनों से दिवस रिवाइज नहीं किए हैं तो करेंगे सारे। हाल ही में विश्व खाद्य दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों ये आपका मनाया गया हाल ही में 16 अक्टूबर को, यानी कि वर्ल्ड फूड डे। तो हर साल ये जो विश्व खाद्य दिवस है 16 अक्टूबर को मनाया जाता है, यानी कि वर्ल्ड फूड डे। अच्छा, इस दिन को दुनिया भर में सभी के जीवन से भूख की समस्या को मिटाने के लिए यहाँ पे मनाया जाता है। थीम देख लीजिए, वो इंपॉर्टेंट है, ग्रो नरिश सस्टेन टुगेदर, ये थीम है। अच्छा, ये तो क्या है, विश्व खाद्य दिवस है। एक नेशनल फूड डे भी आता है, राष्ट्रीय खाद्य दिवस, वो कब आता है? वो इसी महीने में आएगा आगे, 24 अक्टूबर को। तो दोनों में देख लेना, ठीक है। ये 16 अक्टूबर को है विश्व खाद्य दिवस, और जो आपका नेशनल फूड डे आएगा वो आएगा 24 अक्टूबर को। अच्छा, ये 16 अक्टूबर को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन यानी कि एफ ए ओ, इसकी जो स्थापना है 16 अक्टूबर 1945 यानी कि 1945 को हुई थी। अच्छा, F A O food agriculture organisation का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? रोम, इटली के अंदर। ये भी याद रखिएगा। इस साल फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की पिचहत्तरवीं जयंती मनाई गई थी। कौन सी? सेवेंटी फिफ्थ। और इसी के उपलक्ष्य में इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसी के उपलक्ष्य में पिचहत्तर रुपये का, सेवेंटी फाइव रुपये का यहाँ पे स्मारक सिक्का भी जारी किया था। आपने शायद न्यूज़ में देखा होगा, नहीं देखा है, नहीं सुना है तो मैं बता देता हूँ, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है साथ में आपका यहाँ पे। चलिए अगला दिवस देखते हैं। हाल ही में वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे कब मनाया गया? तो दोस्तों ये मनाया गया था 10 अक्टूबर को, क्योंकि देखिए 10 अक्टूबर तक हमने जो दिवस है वो रिवाइज कर लिए थे पहले, जब मैंने लास्ट वीडियो अपलोड किया था 12 अक्टूबर का, उस समय हमने 10 अक्टूबर तक ही किए थे। अब उससे आगे के सारे हम यहाँ पे रिवाइज करेंगे। तो 10 अक्टूबर को आपका एक और दिवस था जो कि है world mental health day. Theme क्या थी? Mental health for all, greater investment greater access. चलिए अगला देखते हैं। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों ये मनाया गया आपका 11 अक्टूबर को, यानी कि इंटरनेशनल गर्ल्स डे या फिर इंटरनेशनल गर्ल्स चाइल्ड डे, ठीक है। इसकी थीम भी देख लीजिए, my voice our equal future, ये थीम है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में विश्व गठिया दिवस कब मनाया गया? ये मनाया गया आपका 12 अक्टूबर को, यानी कि वर्ल्ड अर्थराइटिस डे। अगला, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस कब मनाया गया? ये 13 अक्टूबर को मनाया गया, यानी कि अगर इंग्लिश में बात करें international day for disaster reduction. फिर से बोल देता हूँ, international day for disaster reduction, ये मनाया गया आपका 13 अक्टूबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में विश्व मानक दिवस कब मनाया गया? मानक दिवस का मतलब क्या है? वर्ल्ड स्टैंडर्ड डे। ये स्टैंडर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है ना, यही वाली स्पेलिंग, ठीक है। वर्ल्ड स्टैंडर्ड डे कब मनाया गया? 14 अक्टूबर, 14 अक्टूबर को। थीम क्या है देख लीजिए यहाँ पे, projecting the planet with standards. अगला क्वेश्चन, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस कब मनाया गया? ये आपके मनाया गया दोस्तों 15 अक्टूबर को, यानी कि इंटरनेशनल रूरल वुमेन्स डे कब मनाया गया आपका? 15 अक्टूबर को। थीम क्या है यहाँ पे? Building rural women's resilience in the wake of COVID nineteen. ठीक है, सबकी थीम आपको यहाँ पे साथ साथ में बता रहा हूँ। पीडीएफ हालांकि आपको मिल जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है, यहाँ पे बस रिवाइज कर लीजिए। अच्छा, इंटरनेशनल रूरल वुमेन्स डे है ये, तो एक इंटरनेशनल वुमेन्स डे आता है सिंपल। रूरल को अगर हटा दूँ, ग्रामीण को अगर हटा दूँ, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब आता है? हमने पहले पढ़ चुका है, हम पढ़ चुके हैं पहले, 8 मार्च को आता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, 8 मार्च को आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे कब मनाया गया? तो ये भी आपको यहाँ पे 15 अक्टूबर को मनाया गया। ठीक है, इसके भी यहाँ पे थीम देख लीजिए, learning for people, planet, prosperity and peace, ये थीम है। अगला देखते हैं छब्बीसवां क्वेश्चन के हाल ही में ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे कब मनाया गया? ये आपका मनाया गया दोस्तों 15 अक्टूबर को। तो 15 अक्टूबर को आपके यहाँ पे काफ़ी दिवस हो गए हैं। अच्छा, इसकी यहाँ पे थीम की बात कर लेते हैं। ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे की थीम क्या है? Hand hygiene for all. तो देखिए आज मैं आपको 26 क्वेश्चन करा रहा हूँ, ठीक है। जो जो अभी तक 4-5 दिनों में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुए उन्हीं को मैंने यहाँ पे लिया है, जो आपके एग्जाम में आने के लिए पूरे पूरे चांसेस बनते हैं। तो कल से रेगुलर आ जाएगी वीडियो आपके करंट अफेयर्स की, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और जो भी अदर वीडियोज़ है वो भी अब मैं आपके यहाँ पे रेगुलर कर दूंगा, कोई आप टेंशन मत लेना। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक जरूर करना। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं एक वीडियो में।